आज हम देखेंगे कि हम Index Routes को किस तरीके से डिफाइन करते हैं, ठीक है। मगर उससे पहले समझना ये पड़ेगा कि हम उसे डिफाइन करते क्यों हैं, ठीक है। तो उसको समझने के लिए यार आप इधर आओ। हमने पिछले वाले वीडियो में क्या किया था कि नेस्टेड राउट्स बनाए थे, है ना, या फीचर्स वाला राउट बना था फिर न्यू वाला। अगर मैं फीचर्स पे क्लिक करूँ तो फीचर्स का कंटेंट आ जाएगा और यहाँ navigation प्रोडक्ट स्लैश फीचर हो जा रहा था। अगर मैंने न्यू पे क्लिक किया तो प्रोडक्ट स्लैश न्यू हो रहा था, राइट। बट यार अगर मैं सीधा सिर्फ प्रोडक्ट वाले राउट पे आऊँ, ठीक है, इसको हटा देता हूँ और प्रोडक्ट वाले राउट पे आता हूँ तो आप देखो यार ये वाला जो सेक्शन है ब्लैंक हो गया, ठीक है। बट बाय डिफॉल्ट क्या होना चाहिए था, बाय डिफॉल्ट इन दोनों में से कोई ना कोई एक्टिव रहना चाहिए था। फॉर एग्जाम्पल मतलब आप मान लो कुछ भी नहीं है, राइट, तो उस केस में क्या होना चाहिए था, फीचर्स वाला जो कंटेंट था वो यहाँ दिखना चाहिए था, ठीक है। कि मतलब ऐसे तो भाई ऐसे ब्लैंक ब्लैंक से तो अच्छा नहीं लगता ना, है ना। तो उस केस के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं Index Route का यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ लिखा भैया if we navigate to the product page but still want to want to show some nested route content, ठीक है, बाय डिफॉल्ट, ठीक है, बाय डिफॉल्ट मैं यहाँ कुछ कंटेंट चाहता हूँ तो उस केस में वो क्या करना पड़ेगा, मैं उस बिहेवियर को अचीव कर सकता हूँ बाय इंट्रोड्यूसिंग Index Route, ठीक है। तो अब इसके लिए मेरे को क्या करना है, मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं करना, जहाँ हमने अपने राउट्स डिफाइन किए थे, ठीक है, इसी जगह पर मैं एक इस सी राउट को दोबारा से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। ये मेरा प्रोडक्ट के अंदर का फीचर्स वाला राउट था और ये न्यू वाला राउट था, राइट। तो अब मैं क्या करता हूँ कि यार बाय डिफ़ॉल्ट मैं चाहता हूँ कि एटलीस्ट जब भी कोई मेरा बंदा प्रोडक्ट वाले पेज पे आए, ठीक है, सिर्फ प्रोडक्ट वाले पेज पे आए, तो यहाँ जो फीचर्स का कंटेंट है एटलीस्ट वो दिखता रहे, ठीक है। और मान लो जब अपन क्लिक करते हैं इस फीचर्स पे या न्यू वाले पे तो मेरा कंटेंट चेंज हो जाए, ठीक है, उससे मेरे को कोई इशू नहीं है, ठीक। तो अभी मेरे को क्या करना पड़ेगा, यहाँ जो आप पाथ देख रहे हो ना, बाकी सारा एक चीज़ सेम रहेगा, ये जो कंपोनेंट है कंपोनेंट के अंदर हम फीचर ही रखेंगे, मतलब जिसको हम बाय डिफॉल्ट रखना चाहते हैं, ठीक है। बट यहाँ अपन क्या करेंगे, इस पाथ को चेंज करके कर देंगे इंडेक्स, ठीक है, क्या कर देंगे, इंडेक्स कर देंगे, और इसी को हम बोलते हैं Index Route. अब मैं आपको अपनी यूआई पे लेके आऊँ तो आप देखो यहाँ बाय डिफॉल्ट प्रोडक्ट वाले पेज पे अब क्या आ रहा है, this is my feature page करके आ रहा है, ठीक है। अब मैंने न्यू पे क्लिक किया तो न्यू वाला राउट पे क्लिक चेंज हो गया, ठीक है, और मैंने फीचर पे क्लिक किया तो फीचर वाला राउट क्लिक हो गया, ठीक है। बट अगर मैं बाय डिफॉल्ट इस प्रोडक्ट वाले पेज पे भी जाऊँ तो अब यहाँ कुछ ब्लैंक नहीं दिखेगा, ठीक है। अब बाय डिफॉल्ट क्या दिख रहा है, ये फीचर वाला सेक्शन मेरे को एक्टिव होके दिख रहा है, ठीक है। तो इसी को मैं बोलता हूँ कि Index Route, ठीक है। तो Index Route में हम क्या करते हैं, हम वो कंटेंट डिफाइन करते हैं जो कि बाय डिफॉल्ट जब मान लो कि मेरा जो यूज़र है वो इस प्रोडक्ट वाले पेज पे आएगा, ठीक है, तो उस केस में भी तो कुछ दिखना चाहिए, ठीक है। मान लो जब ना ही मैंने इस पर क्लिक किया ना इस पर क्लिक किया, ठीक है, तो उस बिहेवियर को अचीव करने के लिए हम यहाँ अपना Index Route डिफाइन करते हैं, ठीक है। मतलब अगर सिर्फ और सिर्फ कोई सिर्फ इस प्रोडक्ट वाले राउट को हिट करेगा, ठीक है, मतलब इस प्रोडक्ट वाले के अंदर हमने नेस्टेड राउट बनाया ना, ठीक है, बट इस राउट का क्या, ठीक है, तो इस राउट पे अगर मैं कुछ कंटेंट रेंडर करना चाहता हूँ तो मैं इस Index Route की मदद से ये चीज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसी तरीके से हम बेसिकली Index Route को इंप्लीमेंट करते हैं। I hope आपको Index Route समझ में आ गया होगा, ठीक। फिर अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे Dynamic Routes क्या होते हैं और उसको किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जाता है, ठीक है। चलो यार इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे से comment सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। और यहाँ जो भी आपको नहीं समझ में आया वो भी आप मेरे से comment सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। तो चलो यार फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यार have a nice day and good bye.